Hello and welcome back to our channel StudyIQ Judiciary. दोस्तों मैं अपूर्व शर्मा आज आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं Justice Sonia G Gokani के बारे में। Justice Sonia G Gokani को सीनियरिटी के बेसिस पर Gujarat High Court का चीफ जस्टिस अपॉइंट किया जा रहा है और ये मंजूरी अब जो है सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से उनके पास पहुंच चुकी है और 13 फरवरी से लेकर 25 फरवरी तक ये जो है as a chief justice of Gujarat high court work करेंगी, क्योंकि जो present chief justice of Gujarat high court थे उनको सुप्रीम कोर्ट ने कोलेजियम सिस्टम के through as a supreme court जज नियुक्त कर दिया है और उन्होंने as a supreme court जज की ओथ भी ले ली है। तो सीनियरिटी के बेसिस पे देखे जाते हैं हमारे सुप्रीम कोर्ट में कोई भी जज जो होते हैं जब उनको चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनाया जाता है और वेरियस वेरियस हाई कोर्ट में जब भी किसी भी जज को जो है चीफ जस्टिस बनाया जाता है उस हाई कोर्ट का, तो सीनियरिटी बहुत ज़्यादा मैटर करती है और जो सबसे ज़्यादा सीनियर होता है उसी को चीफ जस्टिस बनने का मौका मिलता है। तो इसी बेसिस पे जो Justice Sonia G Gokani है उनको जो है सिर्फ और सिर्फ 12 दिन के टेन्योर के लिए क्या करने का मौका मिल रहा है, chief justice of Gujarat high court के बनने का मौका मिल रहा है। तो अब जो है हम पूरा का पूरा इनके बारे में डिस्कशन करेंगे और कब से इनका टेन्योर शुरू होगा, कब ये ओथ लेंगी और कब इनका रिटायरमेंट होगा, ये भी मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। अगर अभी तक आप मुझसे मेरे इंस्टाग्राम या फिर टेलीग्राम ग्रुप पर नहीं जुड़े हैं और आप तैयारी कर रहे हैं वेरियस वेरियस स्टेट्स के पीसीएस जे की, ठीक, तो जो भी बच्चों को कंफ्यूजन होता है पीसीएस जे के रिस्पेक्ट में अलग अलग स्टेट्स को लेकर, वो सब आप मुझसे डिस्कस कर सकते हैं और अपने सारे के सारे डाउट्स मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे मुझसे पूछ सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप पे मैं जो है आपको डेली बेसिस पर एमसीक्यू प्रैक्टिस कराता हूं, प्लस डेली बेसिस पर आपको करंट अफेयर्स भी प्रोवाइड कराता हूं इंग्लिश और हिंदी दोनों ही माध्यम में। तो जो भी बच्चे मुझसे कनेक्ट होना चाहते हैं वो टेलीग्राम पे मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं और जो भी बच्चे वेरियस वेरियस स्टेट्स की तैयारी कर रहे हैं जिनके Prelims हो चुके हैं, मेंस के रिस्पेक्ट में कोई भी आपको सवाल पूछना है या किस अप्रोच से आपको मेंस टारगेट करना है किसी भी स्टेट का, तो आप मुझसे इंस्टा पे कनेक्ट होकर ये सारे सवाल जवाब कर सकते हैं। इन दोनों सोशल मीडिया हैंडल्स पर मैं आपसे जुड़कर आपके सारे के सारे जवाब देता हूं। और अगर आप मुझे रिकमेंड करना चाहते हैं कोई भी वीडियो जो लीगल टॉपिक से रिलेटेड हो और आप मुझसे देखना चाहते हैं, तो आप मुझे यहां पर दोनों जगह सजेस्ट कर सकते हैं। मूविंग अहेड, स्टडी आईक्यू लाया है Judiciary का स्मार्ट कोर्स और इस स्मार्ट कोर्स में क्या किया गया है, 16 स्टेट्स का पूरा कंपाइलेशन आपको जो है रेडी करके दिया जाता है, इसीलिए इस Judiciary कोर्स का नाम महापैक रखा गया है। ऑल ओवर इंडिया 16 स्टेट जहां जहां आप एलिजिबल होते हो वहां का सारा का सारा कंटेंट और किस अप्रोच से आपको कौन सा जो है स्टेट टारगेट करना है और किस अप्रोच से जो है आपको Prelims क्वालिफाई करना है और मेंस की तैयारी करनी है। क्योंकि जब हम देखते हैं कि वेरियस वेरियस स्टेट्स के पीसीएस जे के या सिविल जज जूनियर डिवीजन के एग्जाम आप देखने को जा, जाते हो, तब आपको देखने को मिलता है कि हर एक स्टेट की अप्रोच अलग होती है। कुछ स्टेट ऐसे होते हैं जहां पे आपको जनरल नॉलेज का पेपर, जीएस का पेपर और लॉ का पेपर अलग अलग पूछा जाता है, वहीं पर दूसरे स्टेट्स में आपको देखने को मिलता है कि एक ही पेपर में सारी चीज कंपाइल करके पूछी जाती है। तीसरी तरह का एग्जाम भी हमें देखने को मिलता है जहां पे हमें इंग्लिश और हिंदी मतलब लैंग्वेज का पेपर भी Prelims में देखने को मिलता है। और कुछ स्टेट के मेंस तो ऐसे होते हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ किस पे, सिर्फ और सिर्फ जजमेंट राइटिंग के बेसिस पे ही मेंस लिया जाता है। लेकिन अदर स्टेट्स का देखा जाए तो बहुत सारे जो भी हमारे सिविल के लॉज होते हैं, क्रिमिनल के लॉज होते हैं, फैमिली लॉज होते हैं, Local Laws होते हैं, उनके अलग अलग पेपर लिए जाते हैं। लेकिन मेंस में सिर्फ और सिर्फ जजमेंट राइटिंग के बेसिस पे अगर आपको जज बनाया जाता है तो वो Chhattisgarh का एक यूनिक पैटर्न हमें देखने को मिलता है। तो ऐसे सारे के सारे चीजों के पूरा कंपाइलेशन जो 16 स्टेट्स में आपको जज बना सकता है, StudyIQ Judiciary के महापैक में आपको मिलता है। और इससे आप क्या कर सकते हैं, इसको परचेस करके आप जो है 2023 में अपना जज बनने का सपना साकार कर सकते हैं, क्योंकि 2023 में आपको पता है लगभग 5000 सिविल जज जूनियर डिवीजन की वैकेंसी आने वाली है। और इसी के देखते हुए हमें देखने को मिला है कि Rajasthan की नोटिफिकेशन आ चुकी है, West Bengal का नोटिफिकेशन आ चुका है, कल जो है क्या कहते हैं हमारा यूपी पेपर कंडक्ट करा रहा है जिसमें 303 सीटें हैं। और उसके बाद Chhattisgarh 26 फरवरी को है, Uttarakhand 30 जो है अप्रैल को डेट अनाउंस कर चुका है। और आने वाले स्टेट्स में आपको सबसे पहले Haryana, Gujarat का नोटिफिकेशन आ चुका है। तो जो भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं Gujarat की और Gujarat को फोकस करना चाहते हैं वो क्या कर सकते हैं, StudyIQ Judiciary के महापैक को ले सकते हैं। और अगर आप यूज करते हैं एपीयू का कोड, एपीयू का कोड इस्तेमाल करने के बाद ये पैंतीस हजार से कोर्स आपको डायरेक्ट चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे पे मिलता है। मेरे नाम के तीन अक्षरों का इस्तेमाल करना है, ये कोर्स डायरेक्ट आपको सिर्फ और सिर्फ चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे की कॉस्टिंग में मिलता है। क्लियर? चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को, जिसमें हम डिस्कशन करने वाले हैं हमारी महिला chief justice of Gujarat high court, जिनको सिर्फ और सिर्फ बारह दिन के लिए बनाया जा रहा है। ऐसी बात नहीं है, ये इनका रिटायरमेंट डेट आने वाली है, रिटायरमेंट की एज होने वाली है, तो उन पर सिर्फ और सिर्फ अभी काम करने के लिए बारह दिन ही बचे हैं। तो उन्हीं बारह दिन के लिए इनको जो है chief justice of Gujarat high court declare किया जा रहा है, क्योंकि जो भी हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस या फिर इंडिया में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनाए जाते हैं वो जो है उनकी सीनियरिटी के बेसिस पर बनाए जाते हैं। और ये सीनियरिटी डिसाइड होती है कब से, जब से कोई भी व्यक्ति जो है ओथ लेता है। ठीक, क्योंकि इस पर बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होती है। जैसे मान समझते हैं कि कोलेजियम सिस्टम जब कोई किसी भी चीज़ को रिकमेंडेशन देता है, जैसे सुप्रीम कोर्ट में अभी पांच जज, वेरियस वेरियस हाई कोर्ट्स के पांच जजेस को जो है क्या किया गया है, रिकमेंड किया गया है जज बनने के लिए, तो उनकी जो है कब से सीनियरिटी काउंट होगी सुप्रीम कोर्ट में, जब कॉन्फ्लिक्ट होगा किसमें, जब उनको चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनाया जाएगा और एक ही एक ही दिन पांचों को रिकमेंड किया गया है तो सीनियरिटी किस दिन से काउंट होगी, तो जिस दिन से ओथ सेरेमनी होती है, ठीक, तो जिस दिन से वो सुप्रीम कोर्ट में एंटर होंगे, ओथ लेंगे, उस दिन से उनका जो है सीनियरिटी काउंट की जाएगी। और जब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया वो सीनियर मोस्ट हो जाएंगे, सबसे ज्यादा सीनियर हो जाएंगे, तब उनको चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनाया जाएगा, ठीक। तो ये ओथ का जो टाइम पीरियड होता है उसके बीच में अगर गैप होता है तो उतनी सीनियरिटी के बेसिस पर भी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और chief justice of high court का चयन हो सकता है। अगर एक आपका रिकमेंडेशन एक ही लिस्ट में हुआ है लेकिन ओथ सेरेमनी में एक एक घंटे की या फिर एक एक दिन का गैप है या दो दो तीन तीन दिन का गैप है, तो उसके बेसिस पर भी सीनियरिटी डिसाइड की जाती है। क्लियर? तो ये जो है पैरामीटर होता है किसी भी हाई कोर्ट में सीजे बनने का, chief justice of high court बनने का, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में सीजेआई मतलब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनने का, ठीक। तो after elevation of chief justice Arvind Kumar, ठीक, जो अरविंद कुमार जी थे जो हमारे अभी एज अ वर्किंग मेंबर थे Gujarat High Court के, तो उनको क्या किया गया है, उनको जो है सुप्रीम कोर्ट के कोलेजियम सिस्टम ने रिकमेंड कर दिया है सुप्रीम कोर्ट का जस्टिस बनने के लिए, ठीक। तो उन्होंने अभी फिलहाल में ही सुप्रीम कोर्ट के जज की ओथ ली है। तो उसके बाद जो सेकंड नंबर पर आती हैं वो आती हैं हमारी Justice Sonia G Gokani, ठीक। सोनिया जी गोकानी जो है सीनियर मोस्ट थी किससे, अरविंद कुमार जी के सेकंड नंबर पर सीनियरिटी में वो फॉल करती हैं। तो इसी के बेसिस पे जो है उनको क्या किया गया है, उनको जो है first women जज helm affairs at the Gujarat High Court in 63 years of his existence, ठीक। तो इनको जो है पहली Gujarat High Court की महिला चीफ जस्टिस बनाने का जो है ऑफर मिला है तिरसठ साल के Gujarat High Court के इतिहास में। The central government on Friday notified that appointment of Justice Gokani as a acting chief justice and she is likely to take the charge of the office from the Monday February 13, ठीक। तो ये जो है हमारा सेंट्रल गवर्नमेंट ने अप्रूवल दे दिया है और इनको जो है 13 फरवरी को as a acting chief justice of Gujarat High Court क्या करना है, शपथ लेनी है। Clear. After Justice Kumar takes the oath a apex court of the India, ठीक। तो अरविंद कुमार जी जो है वो जो है हमारे ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में एज अ जज ओथ ले चुके हैं और उनका ट्रांसफर होकर वो जो है क्या आ गए हैं, प्रमोशन कह लीजिए या ट्रांसफर कह लीजिए, कोलेजियम के थ्रू उनको सुप्रीम कोर्ट बुला लिया गया है और जस्टिस गोकानी जी को Gujarat High Court का चार्ज दे दिया गया है। Justice Gokani name was recommended by the Supreme Court collegium on Thursday. She currently the senior most जज of the Gujarat High Court, ठीक। ये जो है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो कोलेजियम सिस्टम होता है इंडिया में, जिसमें रिकमेंड किया जाता है जजेस को, उसके द्वारा इनको as a CJ of Gujarat High Court recommend किया गया है, क्योंकि ये जो है सबसे ज्यादा सीनियर मोस्ट है, कहां पर सीनियर मोस्ट है Gujarat High Court में, ठीक। She will serve as a chief acting chief justice only for a fortnight as she retired on 25 February, ठीक। तो यहाँ पे क्या बताया गया, यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि वो सिर्फ और सिर्फ बारह दिन के टेन्योर के लिए, क्या बारह दिन के टेन्योर के लिए acting chief justice of Gujarat high court की तरह वर्क करेंगी, क्योंकि वो सीनियर मोस्ट हैं और 25 फरवरी को वो रिटायर भी हो रही हैं। उसके बाद जो इनसे जो इनके रिटायर होने के बाद जो सीनियर मोस्ट हो जाएगा वो Gujarat High Court का चीफ जस्टिस बन जाएगा। क्लियर। अब गोकानी जी की थोड़ी जीवन रेखा को देखते हैं, वो किस तरीके से Judiciary में आई और पहले जो है उन्होंने कहां से एंट्री की और उनका क्या-क्या टाइम पीरियड रहा, कब उनको हाई कोर्ट में अपॉइंट करके एज आ जो है जज बुलाया गया और फिर उनको कब परमानेंट किया गया। क्लियर। तो justice Gokani joined the judiciary directly in the grade of district जज ऑन जुलाई टेंथ 1995। तो जस्टिस गोकानी जी ने डायरेक्टली जो है डिस्ट्रिक्ट जज में एंट्री ली, कब? 10 जुलाई 1995 को। उसके बाद जो है उनको एडिशनल जज of the Gujarat high court appoint किया गया, कब? 17 फरवरी 2011 में। 2011 में लगभग हमारे 16 साल बाद उनको एडिशनल जज of Gujarat high court appoint किया गया और उसके दो साल बाद उनको क्या किया गया? परमानेंट मेंबर बना दिया गया Gujarat High Court का। कब? 28 फरवरी 2013 को। और उसके बाद से 9 साल बाद उनको जो है chief justice of Gujarat high court बनने का मौका मिला है। 12 ही दिन का टेन्योर हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आप किसी भी हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बन के रिटायर होगे, वैसे आप ऑनरेबल जस्टिस बन के रिटायर होते। तो जस्टिस गोकानी जी होंगे हमारे जो है Gujarat High Court के नेक्स्ट सीजेआई, सिर्फ और सिर्फ 12 दिन के लिए, और 25 फरवरी को इनका रिटायरमेंट हो जाएगा। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस लेकर मैं आपके लिए आता रहूंगा। अगर आपको मेरे ऐसे ही इंटरेस्टेड वीडियोस करंट के टॉपिक मिलते रहें तो आपको क्या करना है, StudyIQ Judiciary चैनल को Subscribe करना है। वहां पर डेली मैं आपके लिए ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर आता हूं। और डेली शाम को 6 बजे मेरी जो एमसीक्यू है टारगेट Prelims 2023 की सीरीज चलाई जा रही है, जिसमें मैं आपको हर एक स्टेट के इंपॉर्टेंट एमसीक्यू डिस्कस करता हूं और 6 से 7 वाईटी लाइव में जाकर आपके साथ डिस्कस करने के मुझे मौका मिलता है। तो आप मुझसे वहां पर भी जुड़ सकते हैं डेली शाम को 6 बजे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you for watching.